Hello, this is Bharti jaiswal. अभी तक Quadrilateral चैप्टर से हमने वेरियस थ्योरम ऑन पैरेललोग्राम किए थे। आज हम एक न्यू टॉपिक करेंगे, some useful facts about a triangle. ठीक है ना, triangle के बारे में कुछ यूजफुल फैक्ट्स करेंगे और इससे रिलेटेड थ्योरम करेंगे। तो आज हम करते हैं Theorem number 1। क्या है Theorem number 1, चलिए देखते हैं। The line segment joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side and equal to half of it. Question आप समझ लिए। चलिए फिगर में देख के फिर से समझाती हूँ मैं। मान लो कि ए बी सी एक triangle है और इसके किसी भी दो साइड जैसे ए बी और ए सी के दो साइड्स के मिड पॉइंट हमने ले लिए डी और ई, और इन्हें ज्वाइन करने पर डी जो लाइन सेगमेंट बन रहा है वो line segment third side, third side of this angle is B C, तो ये डी जो है वो बी सी के पैरेलल होगी और हाफ ऑफ बी सी होगी। यही चीज़ें हमें प्रूफ करनी हैं, ठीक है ना। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, A B C is a triangle in which D and E are mid points of sides A B and A C, A B and A C respectively. D is joined. Now we have to prove that DE parallel BC and DE equal to half of BC, ठीक है ना। ये दो चीज़ें हमें प्रूफ करनी है, तो चलिए प्रूफ करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे। हमने क्या किया है, डी लाइन सेगमेंट को एफ तक प्रोड्यूस किया है such that D E equal to E F, मतलब हमने ई को मिड पॉइंट बना दिया और D E equal to E F कर दिया, ठीक है ना। तो अब हमारे पास दो triangle है, ए डी ई और ई सी एफ, ठीक है। तो नाउ इन्हीं दो ट्रायंगल्स को लेकर चलेंगे हम। हम लिखेंगे in triangle A E D and triangle C E F, ठीक है ना। क्या क्या चीज़ें हैं हमारे पास वो लिख दीजिए। A E equal to E C, अभी ये क्वेश्चन में दे रखा है कि ई जो है ए सी का मिड पॉइंट है, it means A E equal है ए सी, ई सी के, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं A E equal to C E या ई सी, ठीक है। नाउ एक एंगल ये है और एक ये है और both are vertically opposite angles and both are equal, ये आपने पढ़ रखा है पहले। तो हम यहाँ पे लिख देंगे angle A E D equal to angle C, C E F, ठीक है ना। ए ई डी मतलब ये एंगल, सी ई एफ मतलब ये एंगल, ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, that's why both are equal. Now अनदर थिंग, हमने जो कंस्ट्रक्ट किया है D E equal to E F, तो हम लिख देंगे D E equal to E F. अब आप ध्यान से देखिए, साइड, एंगल और साइड, इस triangle में side, angle and side means A S, S A S है ना, by S A S criteria of congruence triangle A E D is congruent to triangle C E F, ठीक है ना। अब चूँकि दोनों triangle कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हमारे पास क्या-क्या निकल के आ रहा है, आपको पता है कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स के all the corresponding parts are equal. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ए डी इक्वल है सी एफ के, ठीक है ना, और एक एंगल ये लेते हैं और एक एंगल ये लेते हैं, ठीक है, ये दोनों एंगल भी इक्वल होंगे। तो चलिए हम लिख देते हैं यहाँ पे therefore A D equal to C F and angle A D E equal to angle C E F. हमने इन दो एंगल्स को इसलिए लिखा है कि आगे हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है ना। तो हमने पहले ही लिख दिया है ए डी इक्वल है सी एफ के and A D E equal है सी एफ ई के, ठीक है। Now D is the mid point of A B. आप क्वेश्चन में दे रखा है <clears throat> ए डी, तो ए डी इक्वल हो जाएगा डी बी के, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे since D is the mid point, mid point of A B, हाँ, therefore A D equal to D B. अब आप ध्यान से देखिए कि यहाँ हमने ए डी के इक्वल में सी एफ लिखा है, लिखा है ना, तो it means ये सी एफ जो है अब डी बी के इक्वल हो जाएगा, हो जाएगा D B equal to C F, हो गया ना। तो यहाँ पे लिख देंगे हम, इसका एक नाम नंबर दे देते हैं 1 एंड इसका नंबर दे देते हैं 2। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं by 1 and 2 C, D B equal to C F, ठीक है। अब ये दोनों साइड इक्वल प्रूफ हो गए और अभी अभी हमने ऊपर में दो एंगल्स भी इक्वल प्रूफ किए थे, है ना। ये एंगल ए डी ई और सी एफ ई, आप ध्यान से देखिए कि अगर ए डी और सी एफ दो लाइंस हैं और डी ई, डी एफ एक ट्रांसवर्सल है जो इन्हें इंटरसेक्ट करती है, तो ए डी ई और ई एफ सी या सी एफ ई ये दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है ना। और अभी हमने ऊपर में लिखा है ए डी ई इक्वल है सी ई एफ के। तो अगर ये दोनों ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल हैं, it means A B parallel है सी एफ के, या ए डी पैरेलल है सी एफ के, या डी बी पैरेलल है सी एफ के, है ना। ये ए डी या ए बी या डी बी सारे एक ही हैं, तो हम लिख सकते हैं D B parallel C F. तो यहाँ पे आप लिख दीजिए ये बात भी, since angle A D E equal है angle C E, हाँ, सॉरी, सी एफ ई के। मैंने यहाँ पे भी गलत लिखा है, एंगल, अ, सी एफ ई होगा, ठीक है ना, सी एफ ई, ठीक है। और यहाँ पे भी लिखेंगे सी एफ ई, और ये दोनों ही ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि D B parallel C F. Clear. अब आप देखिए कि अगर डी बी इक्वल है सी एफ के एंड डी बी पैरेलल भी है सी एफ के, तो ये डी बी सी एफ एक पैरेललोग्राम हो गया, हो गया ना, क्योंकि opposite sides are equal and parallel, दोनों चीज़ें हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि A B, uh, sorry, D B C F, D B C F is a now D, sorry, D B C F is a parallelogram. अब चूँकि ये पैरेललोग्राम है, इट मीन्स इनके दूसरे, अ, अपोजिट साइड्स भी इक्वल हो जाएँगे, मतलब डी एफ इक्वल है बी सी के एंड डी एफ पैरेलल है बी सी के। और अभी हमने ऊपर में किया था कि ई को मिड पॉइंट बनाया हमने और D E equal to E F construct किया, तो इट मीन्स डी ई जो है वो बी सी का हाफ हो गया, क्योंकि डी एफ इक्वल है बी सी के, तो डी ई जो है बी सी का हाफ हो जाएगा, और यही हमें प्रूफ करना था। तो अब हम यहाँ पे नीचे लिख सकेंगे now D B C F is a parallelogram, therefore D F parallel B C, है ना, and D F equal to B C, दोनों चीज़ें हो गई। Now E is the mid point, या आप लिख सकते हो since D E equal to E F, therefore D E equal to half of B C, ठीक है। और अभी चूँकि हमने D F parallel B C किया तो हम यहाँ पे D E equal to, sorry D E parallel B C भी लिख सकते हैं। अभी हमने किया ना यहाँ पे D E equal to E F, तो और, sorry D F D F parallel B C, चूँकि हमने D F parallel B C कहा है और डी एफ का ही एक पार्ट है डी ई, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं D E parallel B C. यही दो चीज़ें हमें प्रूफ करनी थी ना, एक D E equal to half B C और D E parallel B C. Clear? Thank you.